राष्ट्रीय लोक समता पार्टी शिक्षा व्यवस्था में सुधार की मांग को लेकर रालोसपा प्रदेश अध्यक्ष पूर्व सांसद भूदेव चौधरी के नेतृत्व में Rajoun बाजार में बुधवार को मसाल जुलूस निकाला गया। इससे पूर्व रालोसपा कार्यकर्ताओं ने रालोसपा प्रखंड कार्यालय परिसर में बैठक की। बैठक की अध्यक्षता प्रखंड अध्यक्ष विनय कुमार कुशवाहा ने की। बैठक के दौरान Rajoun के 76 युवाओं ने रालोसपा का दामन थामा। इस मौके पर राष्ट्रीय महासचिव महेश प्रसाद सिंह, उदय कुमार सिंह, प्रदेश उपाध्यक्ष नयन सिंह नटवर, नरेश मंडल, उमाशंकर कुशवाहा, पप्पू यादव, जयकांत यादव मुख्य रूप से मौजूद थे। बैठक को संबोधित करते हुए रालोसपा प्रदेश अध्यक्ष पूर्व सांसद भूदेव चौधरी ने कहा कि रालोसपा शिक्षा में सुधार को लेकर कृत संकल्पित है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार ने शिक्षा व्यवस्था पर कुठाराघात करने का काम किया है। विधानसभा चुनाव में एनडीए सरकार को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। बैठक के बाद पार्टी के कार्यकर्ताओं ने मसाल जुलूस निकाला। मसाल जुलूस पार्टी कार्यालय से निकलकर Rajoun मुख्य सड़क मार्ग भ्रमण करते हुए पेट्रोल पंप तक पहुंची। इस दौरान सरकार विरोधी नारे भी लगाए गए। इस मौके पर भारी संख्या में रालोसपा के कार्यकर्तागण मौजूद थे। एक तरफ मां पूरी श्रद्धा से अपने पुत्रों की लंबी उम्र के लिए जितिया पर्व में लीन थी, तो दूसरी तरफ banka के amarpur में काल कहर बरपाते हुए दो माओं की गोद सूनी कर दी। amarpur क्षेत्र के दो अलग अलग जगहों पर जितिया पर्व को लेकर पोखर में स्नान करने गए 8 वर्षीय बालक समेत 17 वर्षीय युवक की डूबने से मौत हो गई। पहली घटना थाना क्षेत्र के छोटी सिहुड़ी में घटित हुई। सिहुड़ी गांव महादलित टोला निवासी श्याम दास का 8 वर्षीय पुत्र दिलखुश कुमार अपने हम उम्र के बच्चों संग गांव के समीप स्थित बलुआ पोखर में स्नान करने चला गया था, जहां बालक गहरे पानी में डूबने लगा। इसके साथियों ने शोर मचाया तो कुछ लोगों ने पोखर से बालक को बाहर निकाला, लेकिन तब तक बालक की मौत हो चुकी थी। बालक की मौत की खबर सुनते ही इनकी मां रीता देवी का रो रो कर बुरा हाल हो गया। मौके पर ग्रामीणों ने बताया कि मृतक 5 भाइयों में तीसरे नंबर पर था। इनके पिता भागलपुर में मजदूरी करते हैं। वहीं दूसरी घटना क्षेत्र के डुमरिया गांव में घटित हुई। मिली जानकारी के अनुसार डुमरिया गांव निवासी अवधेश तांती का 17 वर्षीय पुत्र बुद्धन कुमार अपने साथियों के साथ गांव के समीप स्थित रमजनिया पोखर स्नान करने चला गया था, जहां यह गहरे पानी में डूबने लगा। इसके साथियों ने शोर मचाया तो पोखर के समीप स्थित खेतों में कार्य कर रहे युवक के चाचा बूचो तांती आए और युवक को पोखर से निकालकर इलाज के लिए स्थानीय रेफरल अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टर आदिल ने युवक को देखते ही मृत घोषित कर दिया। युवक की मौत की खबर सुनते ही परिजनों में कोहराम मच गया। पूरा अस्पताल परिसर करुण रुदन से गुंजायमान हो गया। मौके पर मृतक के चाचा बूचो ताती ने बताया कि मृतक 3 भाइयों में सबसे बड़ा था। घटना की सूचना थाने में दे दी गई है।
पानी में डूब गया था बच्चा, हम ही निकाले इतना पानी में।
तुमको सूचना कैसे मिला?
उसका मम्मी बोला क्या बच्चा पानी में नहा रहा था, जाइए देखिए क्या हुआ है।
तो
हम ही जाके निकाले वहां से, बलुआ फील्ड।
सब आदमी गेलै तऽ हमहूँ गेलियै, बादमे जानलियै।
सूचना के देलकै तोरा?
सोचलहुँ देलकै कोन चीज हमरो अपन बेटो छोटको ने एक ठो अपन बेटा जे लए
ई लड़का के छिकै तोरा?
अपन बेटा।
छोटका बेटा जे मही कलकै हो।
ओकरे पर दिल खुशा पर से जे छोटो जे मही बतैना जे हमरा आ बिटिया कलकै मौसी से डूबी गेलो जे
कौन पोखर में डूबलो छै?
बलुआ पोखर।
banka में जितिया पर्व के मौके पर एक ही परिवार के दो बच्चों समेत अलग अलग जगहों पर डूबने से 5 की मौत हो गई। पहली घटना Bounsi थाना के हरना गांव के सरोवर में नहाने के दौरान गांव के 4 बच्चे डूब गए। इसमें 2 को बचा लिया गया, वहीं एक ही परिवार के 2 बच्चों की मौत हो गई। दूसरी घटना amarpur में हुई, जहां 2 बच्चों की डूबने से मौत हो गई। तीसरी घटना Sambhuganj में हुई, जहां एक युवक की डूबने से मौत हो गई। जिले के Bounsi थाना क्षेत्र के हरना गांव में जितिया के मौके पर गांव की महिलाएं गांव के पास स्थित हरना बांध स्थित सरोवर में नहाने गई थी। उसके साथ बच्चे भी चले गए थे। नहाने के क्रम में रुदल दास का बेटा और बेटी डूबने लगे, जिसे बचाने के लिए अन्य बच्चे कूद पड़े और इसी क्रम में चारों बच्चे डूब गए। शोर मचाने पर घटना के बाद आसपास की गांव के लोगों की भारी भीड़ जुट गई। लोगों के प्रयास से सभी बच्चों को निकाला गया। हादसे में रुदल दास का 10 वर्षीय बेटा सुनील कुमार और 12 वर्षीय बेटी नेहा कुमारी की मौत हो गई। वहीं गांव के अशोक दास की 17 वर्षीय बेटी प्रीति कुमारी और शशि दास की 14 वर्षीय काजल कुमारी को बचा लिया गया। प्रीति कुमारी को सांस लेने में परेशानी होने की वजह से गंभीर अवस्था में मायागंज भागलपुर रेफर कर दिया। हादसे में बच्चों को बचाने के क्रम में मां नीमा देवी भी जख्मी हो गई। घटना के बाद हरना गांव में कोहराम मच गया है। बिहार में पूर्ण शराबबंदी के बावजूद शराब माफिया नए नए हथकंडे अपनाकर पड़ोसी राज्यों से शराब तस्करी करने से बाज नहीं आ रहे हैं। हालांकि आए दिन शराब माफियाओं के मंसूबे पर पुलिस प्रशासन एवं उत्पाद विभाग की टीम पानी फेरते हुए तस्कर समेत शराब जब्त कर लेती है। ताजा मामला banka जिला के katoriya का है, जहां एक पिकअप में सब्जी के कैरेट में पड़ोसी राज्यों से ला रहे भारी मात्रा में विदेशी शराब समेत 2 तस्करों को उत्पाद विभाग के अवर निरीक्षक मनीष कुमार सक्सेना ने गिरफ्तार किया। गिरफ्तार तस्कर समस्तीपुर जिला के रोसड़ा थाना क्षेत्र अंतर्गत कोरियन गांव निवासी मोहम्मद मरजाद एवं मोहम्मद सोभान बताया गया। मामले को लेकर अवर निरीक्षक ने बताया कि गुप्त सूचना मिली कि झारखंड राज्य के गिरिडीह से शराब तस्कर के द्वारा भारी मात्रा में विदेशी शराब की खेप पिकअप वाहन से बिहार लाई जा रही है। सूचना मिलते ही katoriya देवघर मुख्य पथ पर सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया, जिसके तहत एक पिकअप वाहन को रोककर वाहन की तलाशी ली गई। तलाशी के दौरान सब्जी के कैरेट में रखी हुई इंपीरियल ब्लू विस्की और मैकडॉल विस्की की 98 पेटी विदेशी शराब बरामद की गई। पिकअप वाहन पर शराब छिपाने के उद्देश्य से सब्जियां लोड कर दिया गया था। इन्होंने बताया कि गिरफ्तार तस्कर पर उत्पाद अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज करते हुए कार्रवाई की जा रही है।